पौड़ी जनपद के रिड़की खाल धुमाकोट क्षेत्र में बाघ का आतंक समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है, जिससे ग्रामीण दहशत के माहौल में जीने को मजबूर हैं। ग्रामीणों के द्वारा बताया गया है कि इस क्षेत्र के दो लोगों को बाघ ने अपना निवाला बना दिया है और समय समय पर बाघ उनके घरों के आसपास घूम रहा है, जिससे उनका घर से बाहर निकलना दुश्वार हो चुका है।
रिखणीखाल क्षेत्र एक काफ़ी बीहड़ क्षेत्र में आता है और इसमें बाघ की गतिविधियां निरंतर रहती हैं, लेकिन कुछ दिनों से यहाँ पर आदमखोर बाघ ने दो घटनाएं की हैं, एक ग्राम डला में और एक नैनी डांडा में, जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और ये जो बाघ है ये यहाँ का लोकल ना हो करके इसे लोग बंगाल टाइगर के नाम से भी बोल रहे हैं, तो जिससे क्षेत्र में बड़ा दहशत बना हुआ है। लोग रातों भर जागते रहते हैं, दिन में भी इधर उधर जाने में बड़ी परेशानियां हो रही हैं और सरकार को कई बार इसके लिए अवगत करा दिया गया है जनप्रतिनिधियों के द्वारा भी और प्रशासन स्तर पर भी। ग्रामीणों में भयंकर आक्रोश है कि जैसा आज तक होता आया है कि एक आधी घटना होने पर ऐसे आदमखोर घोषित कर दिया जाता था या उसकी एक्टिविटी को देखते हुए तुरंत घोषित कर दिया जाता है, लेकिन इस बार जो प्रशासन है वो इस पर गंभीर नहीं है। जनता में काफ़ी आक्रोश है और लगता है कि यदि इस पर जल्दी से कोई कार्य नहीं किया तो अन्य कोई घटना हो सकती है जिसका जिसकी जिम्मेदार शासन प्रशासन होगा और क्षेत्रीय जनता इसका इसे विभाग को और उसको कभी माफ़ नहीं करेगी। तो मेरा निवेदन है प्रशासन से भी और शासन से भी कि तुरंत इसको जो है आदमखोर घोषित किया जाए और जनता को इस बाघ से जो है मुक्ति दिलाई जाए और हमारा क्षेत्र जो है बाघ से भय व्याप्त है, इसे इसके लिए कोई कोताही नहीं होनी चाहिए और यदि हो रही है तो ये गंभीर विषय है।
रिखणीखाल क्षेत्र में तो काफ़ी डर का माहौल बना हुआ है और इसमें अभी शायद एक बाघ की जो है ऐसी हमें सूचना मिली है कि एक बाघ को अभी पकड़ लिया गया है, लेकिन माहौल काफ़ी दहशत का है। हमारे पैनो क्षेत्र बोलते हैं तो ये जुई डला गांव जो है जिसमें अभी बाघ ने लगभग दो हत्याएं की थी, तो इसमें काफ़ी लोगों का ऐसा जीवन चल रहा है कि स्कूलें वहाँ पे भी बंद हैं और काफ़ी जो हमारे कर्मचारी लोग शिक्षा विभाग से आते हैं या कई गांव से इधर उधर जाते हैं तो दो तीन लोग मिलके।
इधर उधर जा रहे हैं, गुट में जा रहे हैं, बाइक वाले नहीं आ पा रहे हैं, तो काफ़ी डर का माहौल बना हुआ है। और हमारे क्षेत्रीय विधायक महंत दिलीप रावत जी हैं, जो कि वर्तमान में लगातार क्षेत्र में घूम रहे हैं और प्रशासन से, वन विभाग से लगातार टच में हैं, उनसे बातें कर रहे हैं कि हमारे क्षेत्र में जल्दी से जल्दी बाघ को पकड़ा जाए और उनको यहाँ से किसी अच्छे स्थान पे या जैसे जू वगैरह में छोड़ा जाए। जी, इसमें हमारे सभी जितने भी हमारे पैनो घाटी से जितने भी लोग हैं उनमें काफ़ी आक्रोश का माहौल है, क्योंकि यहाँ कुछ टाइम बाद ऐसी घटनाएं होती हैं, क्योंकि ये जिम कार्बेट नेशनल पार्क से लगा हुआ क्षेत्र है और यहाँ पे बाघों की बहुत ही ज़्यादा संख्याएं हैं। इसमें काफ़ी बाघ ऐसे हो जाते हैं जो बूढ़े बूढ़े बाघ हैं। इन बूढ़े बाघों का इनको आराम से तो खाना नहीं मिल पाता। लोग आजकल जैसे कि जंगलों में आग वाग लगा देते हैं, तो आग लगाने पे इनको गांव के क्षेत्र में ये अपने गांव के क्षेत्र में घुस जाते हैं और जैसे इनको कोई आराम से इनका निवाला बन जाता है। और हमारे गांव में आजकल दूर दराज में जैसे गाय चुगाने और खेती में काम करने, तो आजकल ज़्यादातर गांव में बूढ़े बुजुर्ग लोग रहे हैं, क्योंकि पलायन हमारे रिखणीखाल के पूरे उत्तराखंड में पलायन बहुत ही ज़्यादा पलायन का मुद्दा है और आपको भी पता है जैसे कि।
वहीं गढ़वाल वन प्रभाग पौड़ी की टीम घटना के बाद से ही क्षेत्र में लगातार गश्त कर रही है। बाकी गतिविधियों को जानने के लिए ट्रैप कैमरे भी लगाए गए हैं।
जनपद के रिखणीखाल क्षेत्र में तकरीबन 18 दिन हो चुके हैं और बाघ की जो दहशत है वो लगातार बनी हुई है और जो फॉरेस्ट की जो टीम है वो बीते दिनों से यहाँ पर डटी हुई है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि इस ग्रामीण इलाके में अपना तंबू लगाकर पूरे 24 घंटे ये जो वन विभाग की टीम है वो गश्त कर रही है और लगातार यहाँ पर मॉनिटरिंग की जा रही है कि जो बाघ की जो दहशत है उससे ग्रामीणों को निजात दिलाई जा सके। यहाँ पर एक पिंजरा भी लगाया गया है, यदि बाघ यहीं घूमता है तो उसे ट्रैंकुलाइज किया जाए, उसे कैद किया जा सके। आप मेरे इस तरफ देखेंगे ये वही खेत है जहाँ पर एक बाघ के द्वारा एक पालतू पशु पर आक्रमण किया गया था और एक वीडियो भी जो है सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हुआ था। हालांकि ग्रामीणों द्वारा बड़ी मशक्कत के साथ बाघ से जानवर को छुड़ाने का प्रयास किया गया था। इस वक्त हमारे साथ कुछ वन विभाग के आला अधिकारी हैं, यहाँ पर रेंजर हैं महेंद्र सिंह रावत, उनसे बात करेंगे कि बीते 18 दिनों में किस तरह से मुश्किलें आई हैं और जो वर्तमान में है वो क्या हालतें हैं। रावत जी, पहले ये बताइए कि बीते 18 दिनों से आप लगातार यहाँ पर हैं, लगातार पूरे क्षेत्र में आपके द्वारा गश्त की जा रही है, इस समय कैसा माहौल है यहाँ पे?
अभी कुछ दिन पहले हमारे द्वारा एक टाइगर को ट्रैंकुलाइज किया गया है, जिससे कि स्थिति में थोड़ा सुधार आया है और लगातार इसके बाद भी हमारे द्वारा गश्त की जा रही है, फुट पेट्रोलिंग की जा रही है और ट्रैप कैमरा के द्वारा टाइगर पर निगरानी बनाए हुए हैं। इसमें हमारी दो टीमें कार्य कर रही हैं, एक अभी पापड़ी में है और दूसरी डल्ला क्षेत्र में की जा रही है और ग्रामीणों की सहायता से, प्रधान की सहायता से लगातार हम टाइगर की लोकेशन को ट्रेस कर रहे हैं।
एक टाइगर को आपने ट्रैंकुलाइज किया गया था, कैसे ट्रैंकुलाइज किया गया और किस तरह से परिस्थितियाँ थी उस समय?
यहाँ पे थोड़ा टेरेन थोड़ा टफ होने के कारण काफ़ी झाड़ियों के बीच टाइगर की हमें लोकेशन मिली थी और ग्रामीणों की सहायता से और जो एक्सपर्ट हमारी टीम है उसके माध्यम से हमारे ट्रैंकुलाइज किया गया।
वर्तमान में क्या स्थिति है क्षेत्र में, किस तरह से माहौल है ग्रामीण, क्योंकि आप लोग बीते अठारह दिनों से यहाँ पर डटे हुए हैं, किस तरह से माहौल देख रहे हैं, क्योंकि आप लगातार गांव-गांव जाके गश्त कर रहे हैं?
हमारे द्वारा लगातार गांव वालों को ये अवगत कराया जा रहा है, कृपया समय से घर से बाहर निकले और घर से ज़्यादा दूर न जाएं, सामूहिक रूप से चलें, अंधेरा होने से पहले घर के अंदर आ जाएं, अपने चारों तरफ लाइट वाइट की व्यवस्था कर लें, बच्चों को आजकल घर में रखें और स्वयं अपनी जिम्मेदारी से अपने जीवन का निर्वाह करें आजकल, जब तक कि परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं हो जाती।
कुछ वन विभाग के अन्य कर्मचारी हमारे साथ हैं। आप लगातार गश्त कर रहे हैं क्योंकि तकरीबन अठारह दिन हो चुके हैं, बाघ का जो दहशत है वो लगातार है, आप किस तरह से गश्त कर रहे हैं क्षेत्र में?
सर हम तो कम से कम अठारह दिन हो गए। पहले मैं तीन दिन डल्ला गांव में था और डल्ला गांव में हमने वहाँ पे देखा जहाँ पे ये इंजरी हुई थी आदमी, वहाँ पे हमने देखा तो वहाँ पे काफ़ी दहशत का माहौल था। फिर मेरी ड्यूटी यहाँ पे लग गई। हमारा कॉर्बेट क्षेत्र है, हम कॉर्बेट के कर्मचारी भी इनके साथ पूरा गश्त कर रहे हैं और मेरा सेक्शन यहीं पे है। तो हम लोगों को ये जैसे अभी जुई गए, फिर पापड़ी, फिर अमडंडा जा रहे हैं डेली और लोगों को समझा रहे हैं कि अपना रात को बाहर ना निकले और अपना अच्छी तरह से रहें।
तो यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या ये है कि जो केटीआर की जो सीमा है और गढ़वाल वन प्रभाग की सीमा है वो सिर्फ एक पहाड़ी से है। तो जो केटीआर के जो बाघ हैं वो लगातार हमारे गढ़वाल वन प्रभाग के क्षेत्र की तरफ आ रहे हैं, जिससे लगातार जो क्षेत्र में है वो दहशत का माहौल बनता जा रहा है। हालांकि एक बाघ को ट्रैंकुलाइज कर लिया गया है, लेकिन अन्य बाघों की गतिविधि भी लगातार यहाँ पर देखी जा रही है। अब देखना यह है कि जो अन्य जो बाघ यहाँ पर घूम रहे हैं उन्हें कब ट्रैंकुलाइज किया जाएगा। पौड़ी के रिखणीखाल से सिद्धांत उनियाल।
वहीं अभी भी दो बाघ इस क्षेत्र में सक्रिय हैं। ग्रामीणों के द्वारा बताया गया है कि जिस तरह से बाघ के द्वारा दो व्यक्तियों को अपना निवाला बनाया गया है, उससे अभी तक आदमखोर घोषित नहीं किया गया है। बाघ को जल्द आदमखोर घोषित करने हेतु उन्हें ट्रैंकुलाइज कर दहशत से निजात दिलाई जाए। पौड़ी से सिद्धांत उनियाल की रिपोर्ट।